शुक्र ग्रह का अब बजेगा पूरी तरह डंका, रातों रात बदल जाएगी कई राशियों की किस्मत। उन्नीस मई को शुक्र अपनी ही वृषभ राशि में करेंगे गोचर और दिखाएंगे अपना पूरा जलवा। ज्योतिष में शुक्र ग्रह को प्रेम, रोमांस, धन दौलत और भौतिक सुखों का कारक माना जाता है। कुंडली में शुक्र ग्रह मजबूत हो तो जीवन में किसी चीज की कमी नहीं रहती।
नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब दोस्तों, मैं हूं gurmeet bedi. मेरे YouTube channel astrologer Gurmeet Bedi में आपका स्वागत है। दोस्तों, उन्नीस मई से शुक्र ग्रह का डंका बजने वाला है। अपनी ही राशि में शुक्र आ रहे हैं, बहुत पावरफुल मालव्य राजयोग बना रहे हैं। ये रूप जो राजयोग है ये रातों रात कईयों की किस्मत बदल देता है, नोटों की बारिश करता है, थैलियां भर देता है। करीब एक महीने तक अब कुछ राशियां नोटों से खेलेंगी, यानी इन राशियों का करोड़पति अरबपति बनने का सपना साकार हो सकता है। घर में सुख समृद्धि दस्तक देगी। नया वाहन खरीदने, नया फ्लैट खरीदने का सपना जो है वो साकार होगा। लव लाइफ आपकी बेहतर होती चली जाएगी, क्योंकि मालव्य राजयोग को ज्योतिष में बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। और जिन लोगों की कुंडली में ये जो मालव्य राजयोग होता है वो जीवन में पैसों से खेलते हैं, लग्जरी लाइफ जीते हैं, मटेरियलिस्टिक लाइफ जीते हैं, लक्ष्मी उन पर मेहरबान रहती है। ऐसे लोगों का समाज में बहुत ऊंचा स्टेटस रहता है, क्योंकि शुक्र ग्रह उन्हें जिंदगी में यश, मान, पैसे की कोई कमी नहीं रखते। और यही शुक्र ग्रह उन्नीस मई से अपनी ही वृषभ राशि में आकर अब अपना पूरा जलवा दिखाने वाले हैं। अपने इस गोचर के दौरान शुक्र ग्रह पांच राशियों को जबरदस्त नतीजे देंगे। प्रेम देंगे, रोमांस देंगे, लग्जरी लाइफ देंगे, इनकम के नए साधन देंगे, खुशियां देंगे, क्योंकि शुक्र यही सब कुछ देते हैं। हमारे नवग्रहों में शुक्र को प्रेम का, रोमांस का, धन दौलत का, विलासता का, ऐश्वर्य का, स्त्री सुख का, हैप्पी सेक्सुअल लाइफ का, वाहन सुख का, प्रेम सुख का कारक माना जाता है। शुक्र ग्रह हमें भौतिक सुख देते हैं, कला और प्रतिभा देते हैं, यानी आर्टिस्टिक नेचर देते हैं, ऑपोजिट सेक्स को अपनी ओर अट्रैक्ट करने की क्षमता देते हैं। शुक्र को अंग्रेजी में वीनस कहा जाता है, यानी सौंदर्य की देवी। मैं अपने दर्शकों को बताना चाहूंगा कि जिस व्यक्ति की कुंडली में शुक्र ग्रह मजबूत स्थिति में होते हैं, उस व्यक्ति को जीवन में कई तरह की सुख सुविधाओं की प्राप्ति होती है। वह व्यक्ति अकूत धन संपत्ति का मालिक बनता है, लग्जरी लाइफ जीता है, जीवन में प्रेम को भरपूर एंजॉय करता है, उसकी पर्सनैलिटी में गजब का आकर्षण होता है। ऐसे लोगों की ब्रांडेड चीजों में रुचि रहती है। यही शुक्र ग्रह उन्नीस मई से जब अपनी वृषभ राशि में गोचर करेंगे तो जिन पांच राशियों को जबरदस्त फायदा देंगे उनका जिक्र मैं करने जा रहा हूं। और इसकी पहली भाग्यशाली राशि वृषभ राशि है, जिसमें शुक्र ग्रह गोचर करेंगे और ये उनकी अपनी राशि है। उन्नीस मई को शुक्र ग्रह का वृषभ राशि में गोचर आपकी कुंडली के लगन भाव यानी फर्स्ट हाउस में होगा, जिसमें मालव्य राजयोग बनेगा। मालव्य राजयोग बनने से आपके अच्छे दिन शुरू हो सकते हैं। आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा, धन लाभ के अच्छे अवसर आपको मिलेंगे, आपके मान सम्मान में वृद्धि होगी, अचानक धन लाभ होगा। शादीशुदा लोगों के जीवन में खुशहाली आएगी और भौतिक सुख सुविधाएं आपको प्राप्त होंगी, आपकी इच्छाओं की पूर्ति होगी। दूसरी भाग्यशाली राशि मिथुन राशि है। ये बुध की राशि है, शुक्र की मित्र राशि है। मिथुन राशि के जातकों के लिए आने वाला समय बहुत शानदार रहेगा। मालव्य राजयोग का निर्माण आपके लिए वरदान साबित होने वाला है। आपको नौकरी में, कारोबार में भाग्य का पूरा साथ मिलेगा, तरक्की के योग बनेंगे, इनकम के साधन बढ़ेंगे। नौकरी पेशा लोगों को अच्छी नौकरी के प्रस्ताव मिल सकते हैं, भौतिक सुख सुविधाओं में बढ़ोतरी के योग बन रहे हैं। तीसरी भाग्यशाली राशि कन्या राशि है। शुक्र ग्रह आपकी राशि के नवम भाव में गोचर करेंगे और कुंडली का जो नवम भाव होता है इसको भाग्य स्थान कहा जाता है। ऐसे में आपको किस्मत का साथ मिलेगा। मालव्य राजयोग आपके लिए बहुत भाग्यशाली साबित होगा और धन लाभ के अवसरों में वृद्धि होगी। बिजनेस करने वाले लोगों को व्यापार में अच्छा मुनाफा मिलेगा। नई योजनाएं आप बनाएंगे और वो योजनाएं बहुत कारगर रहेंगी। शुभ समाचार आपको मिलते रहेंगे। चौथी भाग्यशाली राशि तुला राशि है और यह शुक्र की राशि है। मालव्य राजयोग तुला राशि वालों को जबरदस्त लाभ देने वाला है। हर क्षेत्र में आपको अच्छे नतीजे मिलेंगे, खुद को साबित करने के बढ़िया मौके मिलेंगे, कैरियर में तरक्की मिलेगी, जीवन में सेटिस्फेक्शन की फीलिंग आएगी, बिजनेस में आप मुनाफा कमाएंगे, प्रेम संबंधों में मजबूती होगी, पारिवारिक जीवन में सुख समृद्धि का आगमन होगा, जिससे घर का माहौल बहुत ही पॉजिटिव रहेगा और लंबे समय से रुके हुए कार्य शुक्राचार्य पूरे कर देंगे। पांचवी भाग्यशाली राशि कुंभ राशि है। कुंभ राशि वालों के लिए शुक्र का राशि परिवर्तन और मालव्य राजयोग बनना बहुत ही अच्छा और बहुत ही लाभकारी साबित होने वाला है। शुक्र ग्रह आपकी राशि के चौथे भाव में गोचर करेंगे और कुंडली का जो चौथा भाव होता है इसे माता और सुख संपत्ति स्थान कहा जाता है। इसलिए भौतिक सुख सुविधाओं में बढ़ोतरी होगी, नौकरी में अच्छे अवसर आपको मिलेंगे, आर्थिक स्थिति पहले से बेटर होगी और वाहन का सुख मिल सकता है, नए फ्लैट का सुख मिल सकता है, कारोबार में विशेष लाभ होगा और भाग्य का आपको साथ रहेगा। पांचवी भाग्यशाली राशि मीन राशि है। मीन राशि वालों के लिए शुक्र का वृषभ राशि में गोचर और इससे बन रहे मालव्य राजयोग किसी वरदान से कम नहीं है। आपको कई तरह के सुखों की प्राप्ति होगी। वाहन और मकान का सुख आपको बहुत जल्दी मिलेगा। आपके मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी। जो लोग राजनीति के क्षेत्र में हैं उन्हें किसी बड़े ओहदे की प्राप्ति हो सकती है। परिवार और दोस्तों का आपको भरपूर साथ मिलेगा। आप नया वाहन और प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। पेरेंटल प्रॉपर्टी यानी पैतृक संपत्ति का भी आपको लाभ होगा। आपकी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में कई पॉजिटिव चीजें देखने को मिलेगी, बहुत से बदलाव देखने को मिलेंगे। अगर आप रियल एस्टेट में हैं, I T sector में हैं, प्रॉपर्टी का काम करते हैं, जमीन जायदाद से जुड़े काम करते हैं, हॉस्पिटैलिटी सेक्टर में हैं, तो आपको बहुत लाभ मिलने वाला है। तो आज की पोस्ट में बस इतना ही। इसी तरह की जानकारियों के लिए मेरे YouTube channel astrologer Gurmeet Bedi से जुड़े रहिए। आपका बहुत बहुत आभार। मैं हूं gurmeet bedi.